सभी के कमाने के अलग अलग तरीके होते हैं सभी के कमाने का अलग अलग समय होता है जो लोग समय को समस्ते हो समय के साथ चलते हैं वो समय के साथ कमाते भी हैं जिन लोगों को समय की कदर समय की बैलू नहीं होती है वो लोग ना तो समय से कमाते हैं और ना तो समय से बचाते है तो मैं आज की वीडियो में बात करूँ हो है आउटो रिक्षा चलाने का सही समय क्या होता है आउटो रिक्षा में आप अच्छा पैसा कब कमा सकते हो इस सारी वीडियो को आपको पुरा देखना है तो चलिए सुरू करते हैं आउटो रिक्षा चलाने का सही समय देखो क्या ह सबसे पहले think about all public, पुरी पब्लिक के बारे में सोचो कि पब्लिक निकलती गब है, अगर मैं एक सबजी वाला हूँ, तो सोचो मैं कितने बज़े निकलूँगा, मेरा टाइमिंग सुवे का चार बज़े पांच बज़े रहेगा, अगर मैं दूद वाला हूँ, तो मेरा टाइ टाइमिंग जो होता है, वो 9 से 9, last last 10 बज़े तक वहां उनको पहुचना होता है, यह उनकी टाइमिंग होती है, अब सोच लिजी अगर किसी का दूर जॉब है और 9 बज़े का टाइमिंग है, तो उसे शूर है कि घर से 7 बज़े निकलना होगा, अगर वो और उससे दूर र गारी की जोरत पड़ेगी, तो अगर आप आप अच्छा पैसा कमाना चाहते हो, अपने टाइमिंग को बचा करके, तो आपको सुबह 5 बज़े गाड़ी निकालनी होगी, अगर आप सुबह 5 बज़े गाड़ी निकालते हो, तो आप लगवक 10 बज़े कम से कम मिनिमम पांसो छे सो रुपया आराम से कमा सकते हो यह टाइम होता है कमाने का अगर आप आलसी हो लेजी हो आपको नहीं टाइम पता है आप 9 बजए निकालते हो तो आप 9 बजए से लेके 5 बजए तक शाम को चलाएंगे तो जाके आप 500 रुपया कमाएंगे ओभी बड़े मुश्किल से हो ग ड़खाने के लिगे ताकि सब अपने काम पर लग जाले कि सूरी के जो बाद उठता है वह कभी कमाने पता है तो अगढर आपको ओशेह पैसा कमाना है आप कुछ भी करते हो तो पाच बजए उठना चानो करो मानलों आपके पास कोई जौब और आप कुछ नहीं करते हो आप सुच्छों की चलो मुझे कोई काम न हो है तो भी आप सूरी के Sounds तो अगर आप सुर्योय के पहले उड़ते हो तो आप अच्छा पैसा कमा आओगे सुर्योन के थै Nick तो पैसा कमाऊगे कि नहीं कमाऊगे यह तो आप यह नसीब क्यों पर है तो डियर आउटो ड्राइबर ओला और क्याप ड्राइबर एनी कोई भी कमाने वाला है तो अगर आपको अच्छा पैसा कमाना है तो मौर्डिंग में पाच बजे उठिए आप अपना नहाई धोई यह सब्सक्राइब करो